फ्रेंड्स, मेरा नाम है नीमा और मैं स्वागत करती हूँ आपका मेरे चैनल पर। आज मैं आपसे बात करने वाली हूँ कि बच्चों को इवन और Odd Numbers कैसे समझाएं। मेरे पास बहुत ज़्यादा कमेंट्स आते हैं इस चीज़ के लिए, तो मैंने सोचा जल्दी से एक वीडियो बना देती हूँ। छोटी सी वीडियो है बट बहुत काम की है, तो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। कैसे समझाना है वो मैं आप, आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। देखिए, सबसे पहले हम समझ लेते हैं even numbers, all the numbers divisible by two, मतलब वो नंबर्स जो टू से ईजिली कम्प्लीटली डिवाइड होते हैं उसे बोला जाता है Even Numbers. और जो नंबर्स टू से डिविजिबल नहीं है, मतलब ऐसा नहीं है कि टू से डिवाइड करना है मुझे फाइव को, तो टू टू ज़ा फोर वन, तो कुछ भी अगर रिमाइंडर बच रहा है तो समझ लीजिए वो नंबर Odd number है। और जब कोई नंबर कम्प्लीटली डिवाइड हो जाता है, जैसे फोर को अगर मैं डिवाइड करूँ टू टू ज़ा फोर, कुछ भी रिमेनिंग नहीं बच रहा है तो वो है Even Number. बहुत आसान तरीका है, इससे आप समझा सकते हो कि जो भी नंबर्स टू के टेबल में आते हैं या टू से इजीली डिवाइड हो जाते हैं, कम्प्लीटली डिवाइड हो जाते हैं, वो होते हैं Even Numbers. और जो नंबर्स टू से डिवाइड नहीं होते हैं कम्प्लीटली, जैसे कि five, seven, nine, eleven, thirteen, fifteen, seventeen, nineteen, twenty one, twenty three, इस तरीके से, तो वो होते हैं Odd number. तो Even Number के कुछ एग्जाम्पल्स मैंने यहाँ लिखे हैं, Odd Numbers के यहाँ लिखे हैं। तो बच्चे को समझाना है तो बहुत ही सिंपल सा तरीका है कि वो नंबर जो कम्प्लीटली डिवाइड होते हैं वो होते हैं Even Number, जो टू से कम्प्लीटली डिवाइड होते हैं, और जो जो टू से कम्प्लीटली डिवाइड नहीं होते हैं वो होते हैं Odd Numbers. तो उम्मीद करती हूँ वीडियो हेल्पफुल रहा है आपके लिए, तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर करोगे, शेयर ज़रूर करोगे, मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लोगे ऐसी और यूज़फुल वीडियोज़ के लिए। Thank you, thanks for watching.